आप सभी का सुपर Concept Classes में स्वागत है और आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट है जो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। जैसे आप लोग देख सकते हैं, ये जो अपडेट आप लोग देख पा रहे हैं, ये एक्चुअल में एक जॉब का फॉर्म है, ठीक है। मतलब Jharkhand में एक जॉब निकला है, इसी के बारे में अभी हम लोग डिस्कस करेंगे। बहुत ही अच्छा सा Vacancy है। सबसे पहले आप लोग देख लीजिए कि ये जो हमारा आज का वीडियो है, कौन-कौन आप लोग इस वीडियो को देखेंगे। तो आप लोग जो भी टेंथ क्लास पास है, जो भी आप लोग टेंथ क्लास पास है, आप लोग इस वीडियो को देखिए। चाहे आप क्लास इलेवेंथ में हैं, चाहे आप क्लास ट्वेल्थ में हैं, चाहे आप अभी बीए कर रहे हैं या फिर बीएससी कर रहे हैं या फिर बीकॉम कर रहे हैं या फिर आपका बीए बीएससी बीकॉम कंप्लीट हो गया है, तो आप इस वीडियो को एकदम शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए, क्योंकि बहुत ही अच्छा ये Vacancy है। आप लोग इस फॉर्म को भरो, एग्जाम दो और भाई जॉब ले लो, ठीक है। और अभी जॉब का ज़माना है। और देखिए, सबसे पहले एक इम्पोर्टेंट बात यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहूँगा, क्योंकि Jharkhand में बहुत ही जल्द इलेक्शन आने वाला है, इसलिए अभी जो भी फॉर्म निकलेगा ना, सब एकदम अच्छे तरीके से होगा, एग्जाम भी टाइमली होगा, आपका यहाँ पर सिलेक्शन भी टाइमली होगा, ज्वाइनिंग वगैरह सब कुछ टाइमली होगा। इसीलिए अगर आप में, अगर हर एक यहाँ पर जो जो मांगा जाएगा क्वालिफिकेशन अगर आप में है, तो भाई आप इस फॉर्म को भर देना। आगे मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा कि यहाँ पर जैसे एक चीज़ तो आपका क्लियर हो गया कि कौन-कौन बच्चे इस फॉर्म को भर सकते हैं, मैंने आपको शुरू में क्वालिफिकेशन बता दिया, लेकिन और बहुत सारा क्राइटेरिया है, जैसे कि आपका एज हो गया, ठीक है, और जो भी चीज़ें मैं आपको एक एक करके यहाँ पर समझाऊंगा। फॉर्म कैसे भरना है, फॉर्म का फी क्या है, एज लिमिट क्या है, वेतन कितना मिलेगा, सीट क्या है, एग्जाम कैसे होगा, एग्जाम का पैटर्न क्या है, तैयारी आप लोग कहाँ से करोगे, ए टू जेड हर एक चीज़ के बारे में बताऊंगा। और देखिए, अगर आपको जॉब के बारे में या फिर कोई सा भी जैसे कि आपका Vacancy आता है, अगर ये सब चीज़ के बारे में जानना है तो हमारा और एक चैनल है जिसका नाम है रोजगार टीवी, ठीक है, रोजगार टीवी। तो सबसे पहले आप इस चैनल को सर्च करो और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैक्सिमम जॉब से रिलेटेड या फिर Vacancy से रिलेटेड जो भी नोटिफिकेशन होता है इसी चैनल में दिया जाता है। अब देखिए, अभी हमारा ये जो Vacancy है, आप देख सकते हो इस Vacancy का नाम क्या है, खैर इससे आपको मतलब नहीं है, नाम है JFWCE 2024। तो ये है आपका Vacancy का नाम, और टोटल इसमें 510 सीट है भाई, 510 सीट है, ठीक है। तो 510, तो 510 में से 510 आपको नहीं चाहिए, आपको एक सीट चाहिए, ठीक है। आगे देखिए, ये जो अपडेट है ये हमारा पेपर में भी आया हुआ है। इसमें आपको स्वास्थ्य विभाग में क्या है, 510 क्षेत्रीय कार्यकर्ता भर्ती होंगे। मतलब इसमें क्षेत्रीय कार्यकर्ता मतलब जैसे फील्ड वर्क जो होता है, फील्ड जैसे मान के चलिए सपोज मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ, जैसे पोलियो वगैरह होता है ना, तो फील्ड में घूमते हैं तो बहुत ही अच्छा काम है भाई, वेतन भी आपको अच्छा खासा मिलेगा। और ये जो Vacancy है ये भराना कब से शुरू होगा इस चीज़ को देख लीजिए। ये Vacancy आपका भराना शुरू होगा एक अगस्त से शुरू होगा और इसका लास्ट डेट है आपका इकतीस अगस्त, यानी एक अगस्त से आप लोग इस फॉर्म को ऑनलाइन भर सकते हो। ऑनलाइन एक अगस्त से इकतीस अगस्त तक आप लोग इस फॉर्म को भर सकते हो। आगे हम लोग एक एक करके डिस्कस करते हैं। आप देख लो यहाँ पर टोटल जो आपका सीट है, टोटल मैंने अभी आपको बता दिया 510 इसका टोटल क्या है, सीट है। अब देखो यहाँ पर कैटेगरी वाइज है, मतलब किस किस कैटेगरी का कितना सीट है आप देख सकते हो। तो यहाँ पर आपका जैसे कि यहाँ पर आपका कुल लिखा हुआ है और यहाँ पर जैसे महिलाओं के लिए है, तो आप देखो यहाँ पर कितना किसका है। तो सबसे पहले है आपका यहाँ पर एक नंबर में है अनारक्षित यानी जनरल, तो जनरल के लिए यहाँ पर टोटल 230 है और महिला के लिए यहाँ पर 11 है। अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जनजाति के लिए यहाँ पर कितना है, 133 ठो, और यहाँ पर महिला में इसमें कितना है तो सात है। आगे देखो, आगे आपका फिर है आपका अनुसूचित जाति, तो अनुसूचित जाति में इधर आपका 44 है, महिला के लिए दो है। अत्यंत पिछड़ा वर्ग जिसको हम लोग शॉर्टकट में बीसी वन बोलते हैं, ठीक है, बीसी वन, तो बीसी वन के लिए भाई 45 सीट है और महिला के लिए यहाँ पर दो है। इसी प्रकार से बीसी टू, तो बीसी टू के लिए यहाँ पर सात सीट है, यहाँ पर जीरो है। और जो आपका आर्थिक रूप से जो कमजोर वर्ग है इसके लिए यहाँ पर इक्यावन सीट है और महिला में यहाँ पर कितना है तो तीन है। तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पर हमारा कैटेगरी वाइज सीट है और टोटल सीट यहाँ पर मैंने आपको बता दिया, टोटल है आपका 510 सीट। अब इस फॉर्म को भरोगे तो फॉर्म तो पहला बात आपका ऑनलाइन भराएगा। भाई पेमेंट कितना करना, देखो बहुत ही कम पैसा लग रहा है, इसीलिए मैं तो बोलूँगा कि आप लोग फॉर्म भर देना, ठीक है। देखो यहाँ पर परीक्षा शुल्क कितना है, तो फॉर्म भरने में मात्र आपको यहाँ पर एक सौ रुपया पैसा ही लगने वाला है। एक सौ रुपया दे दो, फॉर्म आप लोग भर लो। और जो एस सी एस टी के जो भी स्टूडेंट है तो एस सी एस टी वालों को मात्र पचास रुपया लगेगा। एस सी एस टी वालों को कितना लग रहा है, मात्र पचास रुपया। और जो यहाँ पर बाद बाकी जितने भी है सबके लिए यहाँ पर एक सौ रुपया यहाँ पर आपका फी है। आगे देखो कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट है, आप इस डेट सबको देख सकते हो। एक डेट तो मैंने आपको बता ही दिया, एक डेट आपका कितना है, एक अगस्त से लेकर आप 31 अगस्त तक आप लोग फॉर्म भर सकते हो, आप लोग फॉर्म भर सकते हो। यानी रजिस्ट्रेशन करने का जो आपका डेट है एक अगस्त से 31 अगस्त तक। ये जो पेमेंट होगा ना, पेमेंट ठीक है, पेमेंट यानी परीक्षा शुल्क भुगतान करने के लिए जो डेट दिया गया है आपका यहाँ पर दो नौ दो हज़ार तेईस की मध्य रात्रि तक, यानी दो आप सितंबर, अगस्त सितंबर होता है ना, तो दो सितंबर तक आप लोग यहाँ पर फी जमा कर सकते हो। और जो फोटो और जो सिग्नेचर होगा इसको प्रिंट करने के लिए जो डेट दिया गया है चार नौ दो हज़ार चौबीस यहाँ पर आपका डेट दिया गया है। और किसी भी प्रकार का कुछ अगर आप एडिट करना चाहते हो तो आप यहाँ पर छः नौ दो हज़ार चौबीस से आठ नौ दो हज़ार चौबीस तक यहाँ पर आप एडिट कर सकते हो, ठीक है। और एडिट में आप यहाँ पर नाम, जन्मतिथि, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर ये सब एडिट नहीं कर सकते हो। और ये सब के बावजूद आपको कुछ भी एडिटिंग करना है तो आप वहाँ पर एडिट कर सकते हो, चेंज कर सकते हो। मान के चलो कुछ गलती हो गया तो आप वहाँ पर चेंजिंग वगैरह कर सकते हो। तो ये तो एक चीज़ हो गया। अब आगे आप देख लो, देख लो भाई वेतन, वेतन यहाँ पर आपको अच्छा खासा मिलेगा। अगर वेतन देखा जाए ना तो आपका स्टार्टिंग वेतन तीस प्लस हो जाएगा, तीस प्लस आपका वेतन होगा। और केवल और केवल यहाँ पर टेंथ पास ही मांगा गया है, टेंथ पास यानी टेंथ पास यदि आप हो, चाहे आप क्लास इलेवेंथ से हो, ट्वेल्थ से हो, चाहे आप अभी ग्रेजुएशन कर रहे हो या फिर आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गया है, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हो, ठीक है। आगे देख लो, आगे अगर हम लोग बात करें अगर एज का, तो देखो भाई एज सबसे ज़रूरी है। अभी तो बहुत सारे बच्चे आप लोग क्लास इलेवेंथ के हो, लेकिन आपका एज 18 साल नहीं हुआ है, तो जिसका भी 18 साल नहीं हुआ है आप लोग इस फॉर्म को नहीं भर सकते हो। तो कम से कम यानी मिनिमम जो एज है, न्यूनतम जो एज है आपका 18 साल होना चाहिए, तभी आप लोग फॉर्म को भर सकते हो, नहीं तो आप लोग फॉर्म को नहीं भर सकते हो। तो एक चीज़ यहाँ पर क्लियर कर लो। आगे देखो, आगे देख लो और यहाँ पर क्या क्या एज यहाँ पर रखा गया है। देखो अब जो आपका जनरल है या फिर जो आर्थिक रूप से जो कमजोर वर्ग के जो भी मतलब स्टूडेंट है, इनके लिए यहाँ पर एज रखा गया है 35 वर्ष यानी कि 35 साल, ठीक है। अब देखो यहाँ पर बी सी वन या फिर बी सी टू जो आपका पुरुष है यानी जो मेल है आपका मेल यानी पुरुष जो है, इसके लिए एज रखा गया है सैंतीस वर्ष यानी कि सैंतीस साल। और आप देख लो यहाँ पे, ठीक है। अब महिला के लिए, अब ये जो महिला है, जो महिला है आपका, चाहे आपका महिला आपका जनरल हो सकता है, चाहे आपका महिला आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग का हो सकता है, या फिर चाहे बी सी वन का हो सकता है, या फिर बी सी टू का हो सकता है। इसके लिए यहाँ पर जो एज है आपका कितना है, अड़तीस साल है। कितना है, अड़तीस साल। और जो हमारा एस सी एस टी जो है, जो हमारा एस सी एस टी है, चाहे पुरुष रहे चाहे महिला रहे, इसके लिए एज रखा गया है यहाँ पर चालीस साल, ठीक है। तो ये रहा हमारा एज, और कम से कम आपका 18 साल होना चाहिए तभी आप लोग फॉर्म को भर सकते हो, नहीं तो आप लोग फॉर्म को नहीं भर सकते हो। तो आपका 18 साल तो भाई पक्का होना ही चाहिए। अब हम लोग आगे थोड़ा चलते हैं और देखते हैं भाई एग्जाम का पैटर्न वगैरह। देखो एग्जाम जो होगा ना आपका, इसमें एग्जाम में क्या होगा, एग्जाम या तो आपका कंप्यूटर में होगा या फिर आपका ओ एम आर सीट में भी हो सकता है। अभी इसको लेकर क्लियर नहीं किया गया है, आगे क्लियर हो जाएगा। आपका एग्जाम ऑनलाइन भी हो सकता है या फिर आपका एग्जाम ऑफलाइन भी हो सकता है। अब देखो जैसे कि आप एग्जाम दोगे तो एग्जाम में यहाँ पर आपका क्या फंडा है मैं आपको समझाता हूँ। जैसे अगर कोई क्वेश्चन का अगर आप लोग आंसर देते हो तो या तो क्वेश्चन का आंसर आप गलत दिए हो या फिर सही दिए हो। अगर गलत दिए हो तो क्या होगा और अगर सही किए हो तो क्या होगा। तो यदि आप एक क्वेश्चन, कोई सा भी एक क्वेश्चन का बात करने, अगर आपने इस क्वेश्चन का आंसर सही दिया है तो आपको तीन नंबर मिलेगा। कितना नंबर मिलेगा भाई? तीन नंबर मिलेगा। और किसी भी क्वेश्चन का अगर मान के चलो अगर आपने गलत दे दिया है, कोई सा भी क्वेश्चन का आंसर अगर आपने गलत दे दिया है तो एक नंबर आपका काट लिया जाएगा, एक अंक काट लिया जाएगा आपका, मतलब एक अंक माइनस हो जाएगा। और किसी भी क्वेश्चन का मान के चलो अगर आपने आंसर दिया ही नहीं है, ना सही ना गलत, तो उसमें कुछ नहीं होगा, वो आपका न्यूट्रल है, उदासीन है, कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो सही आंसर दोगे तो तीन नंबर मिलेगा, किसी भी क्वेश्चन का आंसर गलत दोगे तो आपका एक नंबर काट लिया जाएगा। अब इसमें देखो होगा क्या, अब इसमें होगा आपका ये ये जो परीक्षा होगा, इस परीक्षा में आपका तीन पेपर होगा। इस परीक्षा में आपका तीन पेपर होगा। कैसे क्या क्या होगा यहाँ पर मैं आपको एक एक करके समझाता हूँ। अब देखो, जैसे एक चीज़ आप जान लो, जैसे पेपर वन हो गया, पेपर टू हो गया, पेपर थ्री हो गया। पेपर वन यदि आप पास करोगे तो ही आपका पेपर टू चेक होगा, ठीक है, नहीं तो पेपर टू चेक नहीं होगा। और यदि आप पेपर वन और पेपर टू दोनों पास करोगे तो ही आपका पेपर थ्री चेक होगा, नहीं तो आपका पेपर थ्री चेक नहीं होगा। और पास होने के लिए यहाँ पर मात्र आपको यहाँ पर थर्टी परसेंट मार्क्स लाना है। यानी अगर एक्चुअल में देखा जाए तो जैसे अभी हम लोग 120 क्वेश्चन जैसे रहेगा, 120 का अगर हम लोग 30 परसेंट निकालेंगे तो ये हो जाएगा जीरो जीरो कट गया, यानी भारतीय छत्तीस, यानी 120 क्वेश्चन में से आपको 36 क्वेश्चन सही करने हैं, ठीक है। तो भाई आप आराम से कर लोगे, 120 में 36 नहीं कर पाओगे, पक्का कर लोगे, बस तैयारी भी आपको करना ही है और रोजगार टीवी चैनल में आपका तैयारी भी हो जाएगा। देखो अब मैं आपको समझाता हूँ कि क्या है और क्या नहीं है, इस चीज़ को समझो। देखो परीक्षा होगा आपका, एक ही परीक्षा होगा, ठीक है, और कुछ भी नहीं होने वाला है। मुख्य परीक्षा के लिए तीन पेपर होंगे, ठीक है। यह परीक्षा तीन पालियों में ली जाएगी। प्रत्येक पत्र के परीक्षा की अवधि दो घंटे की होगी, दो घंटे का परीक्षा होगा। इसमें सबसे पहले होगा आपका पेपर वन। पेपर वन में होगा आपका भाषा, और भाषा में इसमें आपका हिंदी रहेगा और इंग्लिश रहेगा। हिंदी में रहेगा आपका अस्सी क्वेश्चंस, इंग्लिश में रहेगा आपका चालीस क्वेश्चंस, टोटल आपका 120 क्वेश्चंस। और यही मैंने बताया कि 120 क्वेश्चंस में आपको 36 क्वेश्चन सही करने हैं, क्योंकि आपको 30 परसेंट मार्क्स यहाँ पर लेकर आना है। एक चीज़ क्लियर हो गया, चलिए आगे बढ़ते हैं। पेपर टू, पेपर टू आपका है क्षेत्रीय भाषा या फिर जनजातीय भाषा, मतलब यहाँ पर जितना भी भाषा आप देख पा रहे हो इसमें से कोई सा भी आपको चुनना है। हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू, संथाली, बंगला, मुंडारी, हो, खड़िया, कुड़ुक, इसको उरांव भी बोलते हैं, कुरमाली, खोटा, नागपुरी, पंचपरगनिया, उड़िया, इसमें से कोई सा भी आपको एक लैंग्वेज पेपर लेना है। इसमें आपका 100 क्वेश्चन रहेगा और इसमें भी पास करने के लिए आपको भाई 30 परसेंट क्वेश्चन यानी सही करने हैं। देख लो, ये चीज़ समझ गए आप? तो पेपर वन और पेपर टू आपका हो गया। इसके बाद हमारा आएगा पेपर थ्री। अब ये जो पेपर थ्री होगा, इसमें टोटल आपका 120 क्वेश्चंस रहेगा। इसमें भी समय आपको दो घंटे का दिया जाएगा। इसमें आपका रहेगा सामान्य अध्ययन, इससे 40 क्वेश्चंस, Jharkhand राज्य से संबंधित ज्ञान, इससे 50 क्वेश्चंस, सामान्य गणित, इससे आपका 10 क्वेश्चंस और सामान्य विज्ञान, इससे आपका 20 क्वेश्चंस। टोटल आपका यहाँ पर 120 क्वेश्चंस रहेगा और समय आपको दो घंटा दिया जाएगा। और वही चीज़ लिखा है जो मैंने आपको बताया कि अगर आप पेपर वन पास करोगे तो ही आपका पेपर टू चेक होगा, और यदि आप पेपर वन और पेपर टू दोनों पास करोगे तो ही आपका पेपर थ्री चेक होगा। और किसी भी प्रकार का कुछ भी जानकारी चाहिए तो आप हमें बता देना भाई, जानकारी आप लोगों तक पहुंच जाएगा। इसका सिलेबस वगैरह हर एक चीज़ आप लोगों को रोजगार टीवी चैनल में मिल जाएगा, इसलिए आप लोग जाओ और फटाफट उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो। तो चलो ये रहा हमारा आज का वीडियो, तो हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।